Hi guys, welcome back to my channel natural beauty hair one. मैं हूं सीमा, आप लोग के साथ में आज लेकर आई हूं मैं अपने चैनल पर हेयर हैक्स। समर के टाइम में आप अपने बालों की केयर किस तरीके से करें, मैं आप लोग को यहाँ पर करके नहीं दिखा रही हूँ, आप लोग को सिर्फ बता रही हूँ कि आप अपने बालों के लिए इस तरीके के हैक्स को अपना सकते हैं अगर आपके पास टाइम नहीं है तो। ठीक है, तो आपको सबसे पहले जो अपना शैम्पू चुनना होता है, कोई भी किसी भी ब्रांड का शैम्पू ले सकते हैं, बट अगर आप मेरी माने तो आप क्लिनिक प्लस एग प्रोटीन का जो शैम्पू है उसको एक बार ट्राई ज़रूर करें क्योंकि इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। शैम्पू को आप कभी भी खाली मत यूज़ करें। आप चाहें तो शैम्पू में आंवला पाउडर 1 चम्मच, या फिर आप यहाँ पर जिंजर पाउडर 1 चम्मच, या फिर यहाँ पर आप कोई भी फर्मेंटेड राइस वाटर, फेनुग्रीक का वाटर आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें ऐड कर सकते हैं शैम्पू में और इसको यूज़ करें। ये आपके बालों के झड़ने की जो समस्या है उसको कम करता है। और आप चाहते हैं कि आपके न्यू बेबी हेयर की ग्रोथ हो तो आप अपने शैम्पू में 2 से 3 चम्मच के करीब हनी ऐड करें। हनी आपके हीटिंग प्रॉपर्टीज़ का एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि आपके स्कैल्प में हीटिंग प्रॉपर्टीज़ ला करके देता है, जिससे ब्लड का फ्लो बहुत अच्छे से होता है और आपके जो बालों की ग्रोथ होती है वो दोबारा होने लगती है। हैक नंबर 2 है, जब भी आप अपने बालों को वॉश करते हैं तो वॉश करने से पहले आप अपने बालों को सुलझा लें, कॉम्बिंग कर लें, इन्वर्जन मेथड कर लें, उसके बाद से अपने बालों को आप वॉश करें। इससे आपके जो बाल हैं वो कम टूटते हैं, कम उलझते हैं और आपके बाल बहुत ही साफ सुथरे और स्ट्रेट रहते हैं जब भी आप इसको वॉश करते हैं कॉम्ब करने के बाद। ठीक है, हैक नंबर 3 है, जब भी आप अपने बालों को हेयर वॉश कर रहे हैं तो आप हफ्ते में एक बार दही से मसाज ज़रूर करें। आप 3 से 4 चम्मच दही लें, हो सके तो आप घर की दही लें जो कि डीप कंडीशनिंग के लिए यूज़ की जाती है। उसमें आप 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, हाँ जी, काली मिर्च का पाउडर आपके बालों की ग्रोथ को बहुत अच्छे से बूस्ट करता है। मैंने अपने चैनल पर काली मिर्च का hair oil शेयर किया हुआ है, आप उसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। ठीक है, दूसरी चीज़ ये कि आप 1 से 1.5 चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर डालें 1 कटोरी दही में। दही आपकी नॉर्मल टेम्परेचर की होनी चाहिए, उसको आप आधे घंटे के लिए स्कैल्प पे लगा लें, उसके बाद आप शैम्पू कर दें। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो हैक है उसमें आपको क्या करना है, आपको लेना है आपका एलोवेरा जेल जो कि आपकी Extreme hair growth के लिए यूज़ किया जाता है, आपके स्किन के लिए, आपकी बॉडीज़ के लिए, आपके पूरे ऑल ओवर बॉडी के लिए आप उससे ब्यूटी प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। तो आपको एलोवेरा जेल लेना है, उसको आपको निकाल कर ग्राइंडर में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, उसका जेल निकाल लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको 3 चम्मच इसमें मुल्तानी मिट्टी डालना है और 2 चम्मच आपको इसमें बेसन डालना है, जो कि आपके बालों के लिए बहुत ही सुंदर सा एक हेयर पैक बनकर के रेडी होता है। इसको आपको साफ सुथरे बालों पर लगाना है। अगर आप शादी में जा रहे हैं, पार्टी में जा रहे हैं, फंक्शन में जा रहे हैं, आपके बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं, डैंड्रफ है, ऑयली बाल क्या होते हैं, वो चिपक से जाते हैं, बट अगर आप इस हेयर मास्क को यूज़ करते हैं, बेसन वाले हेयर मास्क को एलोवेरा के साथ में, तो आपके बालों में बाउंस आता है, आपके बाल बहुत ज़्यादा घने लगना शुरू हो जाते हैं। तो उसको आधे घंटे पहले लगाएं शादी में जाने से पहले, उसके बाद अपने बालों में कोई भी हेयर स्टाइल कर सकते हैं, आप चाहें तो खुला भी रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हैक ये है हमारा कि आप जब भी अपने बालों में कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो उसको पहले आप ट्राई करें, उसके बाद ही उसको सोचें, उसके जो इंग्रेडिएंट है उसको पढ़ लीजिए, आपके लिए वो सही है या नहीं है, तभी आप उस चीज़ को यूज़ कीजिए। ऑयलिंग का एक ऑयल आप हमेशा अपने बालों के लिए चूज़ कीजिए, वो आप 3 महीने उसको फॉलो कीजिए। तो ये थे मेरे कुछ टिप्स जो कि मैं खुद भी फॉलो करती हूँ और आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।